फिर तीन कानून लाये गए, किसान का कानून लाया गया, तो 400 का बार का नारख इसले था, जो हमें समझ में आया, वो इसले था, कि उसमें सव्विधान बदलने की बात थी, उसमें आरक्षन रद्द करने की बात थी, अब उसमें बाबा, रक्टर बाबा सायव मेर्टर के वि जंता को धन्यवाद देना चाहूंगी कि जुनों ने इनका सपना संपुष्टित किया और 240 जो है इनको सीटे दी लेकिन जटका जो इनको लगा सनमानी अद्दक्षम हो दे 240 सीट के बदले इनको 440 वोट का जटका लगा और इनको अपेक्षा नहीं थी इनको अपेक्षा नह ड़िये हमारे सांसेट पूछ रहे थे संदीक पात्राजी कि आप खुष क्यू है हम इसलВें खुष यह फूश है कि मैं आग शेर पढ़ना चाहती है मुशानियन ओधिछा मोदे कि हमारा चर्चा इसलिए है क्योंकि हम सभिधान की बात कर रहे हम लेधेश के ले लोकषाउ की बात कर रहे हम् लोगों के現在 की बात कर रह які है तो आपको पता है थी बढ़ती महेंगाई महिलाओं के लिए और हमारे देश के लिए सबसे बड़ी समस्या बन गई सन्मानिय अद्धिक्षमोदे कितने अफसोस की बात है सन्मानिय अद्धिक्षमोदे यहां हम सब महिलाए बैटी है और इस अभी भाशन में महेंगाई के इसका एक शब्द यहां पर उपस्तित नहीं किया सन्मानिय अद्धिक्षमोदे जिकर ही नहीं है इस पूरे भाशन में आज कमोर्तोर महेंगाई के आज गरीब है मध्यमवर्गिये परिवार है जिनका जीना मुश्किल हो गए सन्मानिय अद्धिक्षमोदे अद्धिक्षमोदे डाल आपको मालूम है टमाटर आटा और प्याज दूद आज सब की चीज़े जो है तो दाम बढ़ गए है उस पे जी एच्टी भी कुछ चीजों के उपर लगाने का काम केंद्र सरकार के तरब से हो रहा है चाहे वो दही हो पनीर हो दूद हो सन्मानिय अद्धिक्षमोदे आज परिवार की बचत जो है 50 वर्षों में सबसे निचले स्तर पे जो सन्मानिय अद्धिक्षमोदे गई है क्यो तिगरी जो है सन्मानिय अद्धिक्षमोदे राथ चोगनी जो है वो महंगाई बढ रही है और सन्मानीय अद्धिक्षमोदे इसका शब्स अभी वाशन में नहीं है यह मुझे सबसे बुरा लगा है mówदे जब महाराश्री के एसमली में काम कर रहे थे यह संसद में वी गाम कर रहे हैं जब मनिपूर की बात आती है तो हम महिला है हमें बहुत धुक होता है सनमानिय अद्धिक्षम होदे महिलाओं की नगद धिंडर निकालना यह किसी भी देश के लिए किसी भी संस्कुति के लिए और किसी भी स्केट के लिए सनमानिय अद्धिक्षम होदे बिल्कु हजार से जादा लोग बेघर हो गए और इसके बावजूद सनमानिय अद्यक्षा मोदे में कहना चाती हूँ कि इसके लिए कोई भी जो है इस पूरे भाशन में एक शब्द नहीं है जो भाशन में शब्द है वो सिर्फ है जो आपको पता है उत्तर पुर्वर राज्यों की सनमानिय अद्यक्षा मोदे हम मसे महिला सुरक्षा की बात करते हैं आज महिला सुरक्षा की बात हुए आज सुबही मुझे बहुत अच्छा लगा जब हमारी सनमानिय अद्यक्षा मोदे ने इंडिया की टीम जीती उसके लिए प्रस्ताव रखा गया हम महिलाए हैं हम अप योवन की पीड़ा की बात जब लोगों के सामने कहते हैं उसके लिए बहुत हिम्मत लगती है मैं उन सबी लड़कियों से यहाँ से कहना चाती हूँ कि हम संसद में उनकी आवाज बनके यहाँ से आप से पूछना चाते है पुछ उसके साथ नहीं हुआ मैं यह इस दिए पर कहना चाती हूँ अद्धिक्षम होदे क्योंकि संसद को पूरा देश देख रहा है और इस देश को हमसे अपेक्षा है आपसे अपेक्षा है आपकी चेहर से अपेक्षा है सनमानी अद्धिक्षम होदे अधिक्षमोदे जो मैं संसथ भवन में आई, मुझे बहुत अच्छा लगाई सब देखके, लेकि मुझे और अच्छा लगता कि संसथ भवन का उद्गाटन और भूमी पूजन दोनों महामहीम राष्टरपती के हाथों से होता, तो मुझे बहुत अच्छा लगता, एक महिल अधिवासी महिला को उसका मान मिल जाता, एक दलित, जो हमारे संमानी अब राम को भिन जी थे, महामहीम राष्टरपती उनको यह संमान मिल जाता, शीराम जी का मंदिर हुआ, लेकि महामहीम राष्टरपती जी को बुलाया नहीं गया, मैं इसके लिए भी खेद व्यक्ते क संमानी अधिक्षम होदे, इन चीजों के ओपर ध्यान रखना चाहिए, महामहीम राष्टरपती जी का पत, यह देश का सरवच्चपद है, उनको उनकी गरिमा और उनका संमान मिलना चाहिए, संमानी अधिक्षम होदे, अधिक्षम होदे, मैं मुंबई की रेलवे की बारे 2017 से 2021 तक प्रेंट लोगे हच्चे हुए संमानी अधिक्षम होदे, इसमें जौलखभग एक لاक लोगों से ज्यादा लोगों की मौत हुए संमानी अधिक्षम होदे, यह मैंने कह रही हूं, यह NCRB का रिपोर्ट कहिरा है संमानी अधिक्षम होदे, आज आपको पता है अधि क्राइख़्दान ही और मुंबई की ज़से बड़े लाइफलाइन है वो रेलवे है सनमाने अद्यक्शम होदे आज ऐसे आवस्ता है कि अगर रेलवे अलड़कडा altern जाती है तो मुंबई शहर सनमाने अद्यक्शम मुंबई का आप देखेंगे तो हर दिन साथ लोगों की जाई ये ट्रेन दुरगट ना में जाती है इसके ओपर आपको ध्यान देना पड़ेगा दूसरा ऐसा है सन्मानिय अद्धिक्षा मोदे दो हजार माडम कैंडली कंडली कंडली मैं पहली बार बोलू थोड़ा एक चार सन्मानिय अद्धिक्षा मोदे आप देखेंगे तो 24441 लोगों को जो है वो चोट आने का काम हुआ है आपको मैं बताना चाहती हूँ हाली में मुंबई के हाई कोट ने जो है आपको रेलवे को लटाड़ा है और ये कहा है कि जानवरों की तरह आप लोगों को लेकी जाने का काम कर रहे तो मैं या प्यक्षा करती हूँ इस अभी भासन के माध्यम से कि हमारे मुंबई की जो रेल अवस्ता है इसको सुदाहरने का काम संवानिय अद्धिक्षम से हो ना चाहिए और मैं ये चाहती हूँ कि आपको मैं बता हूँ अद्धिक्षम से मैं एक दिन रेल्वे स्टेशन पर गई जहां पर मुझे ट्रेन पकड़नी थी आप कभी रेल्वे स्टेशन पर मुझे मेरा रिक्वेश्ट लेकि रेल्वे मंतिशी को भीजना चाहिए क्योंकि उनको पता होना चाहिए जो दूर की रेल्वे होती है ना 30-30 घंटा लेट होती लोगों को लेग बैटने के लिए व्यवस्ताने बच्चों के लिएक रीकि जमीन पे बैठती है उसको दूष्ट लेने के लिए कैंटिंग नहीं है कई प्ई व्यवस्ता नहीं है ना कई लोग उनके सपोड्ट के लिए मदद के लिए ले ने आistes बैटे रहते जिनके पास क करना चाती हूँ अद्देख्शा महारछ्टी यसके हमारे मरे महाराष्टेगा सम dishonला के लिए मिड़ाया थे लिजए कुछ कहना चाती हूँ ए खिति हथ धैद्द प्लीस माड़ाप कांटिगुए सर महाराष्टर से और मुंबई से मैं मैं से ये कहना चाहती हूँ कि सर पूरे अभी भाशन में हमारा सिफ एक ही उले गए और वो ये है कि हमारी जो ट्रेंज आ रही है बुलेट ट्रेंज जो एमदाबाद से मुंबई आ रही है सिफ इसी का जिकर है उसके सिवा मुंबई और महाराष्टर का अभी भाशन में कहीं भी कोई जिकर नहीं सन्मानिय अद्धिक्षम हो दे मुझे कहना पड़ेगा मेरा महाराष्टर केंद्र शासन को सबसे ज़्यादा बड़ा महसूल दीता है और उसके बदले में हमें क्या मिलता है सन् अभी देख्षम हो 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 देख्षम करते हूँ कर देख्षम हो देख्षम हो देख्षम हो देख्षम आज इसे नितिया पनाई गई कि आज दुर भागेवश मुझे कहना पड़ेगा, इन्होंने एक्स्पोर्ड बैंग कर दिया, जिसके कारण लोगों की जो आमदनी थी, वो कम हो गई और विह इतना परेशान है, मेरे आपसे विनंती है कि जिस तरह से तिलंगड़ा सरकार ने या महाराश्टर में जब महाविकास रागाडी की सरकार थी हमने करजा माफ करने का काम किया था उसी तरह किसानों का करजा माफ हो सनमानिय अद्रक्षमोदे मैं यहां से आपको यह विनंती करना चाहती हूँ अद्रेक्षा मोदे में मह से महापुरुषों के बारे में बात करना चाहती हूँ और उनके समारकों के बारे में बात करना चाहती हूँ हमारे सनमानिया एक खासदार साहब ने यहां पे बात की के हमारे महाराश्तर के सब्सक्राइब कर देश के प्राइब मिनिस्टर ने चोबीस बाराथ दो हजार सोला को इसको जल पुजन किया था सन्मानी अद्दक्षा महदे अभी तक काम शुरू ने किया अशिव समारत का सन्मानी अद्दक्षा महदे भारत रतन डॉक्टर बाबा सब अमबेड़कर जी के समारत का जो है वो इंदुमील का भूमी पुजन दो हजर पंद्रा को किया गया था 11-10-2015 को अभी तक उसका इस दक का का मोँए सन्मानी अद्दक्षा महदे यह हमारे सबसे बड़े अरहद देवत है हमारे यसमीता है तो यह काम जल्द से जल्द होना चाहिए यह मेरा यहां पे सन्मानी अद्दक्षा महदे यह है बस मैं यह कहूंगी कि आपका बहुत-बहुत धन्यवत अच्छी विशुषवरेटी आप बात कीजिए प्लीज ओके समय लाश्ट पॉइंट कर लियू सर लाश्ट पॉइंट सर लाश्ट पॉइंट के महाराश्ट के जो हमारे आप अरद देवत या हमारे जो असमिता है चत्रपति शिवाजी महाराज इनके अर्भी समूद्रकिस महारख की श को सब्सक्राइं किया गया फिर तीन कारून लाये गये किसां का कारून लाया गया तो 400 का बारक अरक इसन्य समझ में आया जो इस भिदान बदलने की बात थी उसमें आरकशन रद्ध करने की बात थी अंग उस पुचलने की बात चल रही थी और सनमानिय अद्धक्षम होदे ये हम नहीं कह रहें कि कहीं ना कहीं उनी के संसत के द्वारा आई हुई बात है जो मैं यहां से रखना चाहती हूँ बिल्कुल हाँ यहां से रखना चाहती हूँ लेकिन सनमानिय अद्धक्षम होदे में देश क प्रचालीस वोट का ज्टका लगा और इनको अपेक्षा नहीं थी कि जन्ता हमें इतना बड़ा जटका देगी लेकिन मैं थोडिकल्ब्र Wheat करेंक हैं हमारे सांसद और मुझे पहने पूछ रहाते क्या आप लोग इतने खुश क्यों ओ incom किसान आज इतना परेशान है मेरे आप से विनंथी है कि जिस तरह से तिलंगड़ा सरकार ने या महाराश्टर में जब महाविकास रागाड़ी की सरकार थी हमने करजा माफ करने का काम किया था उसी तरह किसानों का करजा माफ वो सन्मानिय मैं यहां से आपको यह विनंदी करना चाहती हूं। मैं महापुरुशों के बारे में बात करना चाहती हूं। और उनके समारकों के बारे में बात करना चाहती हूँ. हमारे सनमानिया एक खाजदार साब ने यहां पे बात की, कि हमारे महाराष्टर के आध्धा आध्धा जो देवत हम लोग जिसको करते हैं, या महाराष्टर के असमीता जिसको कहते हैं, श्रीके विशेशर एक मिनिट जी आप बात कीजिए, प्लीज ओके समें लाष्ट पॉइंट के महाराष्टर के जो हमारे आध्धा देवत हैं, या हमारे जो असमीता है, चत्रपती शिवाजी महाराज, इनके अर्भी समुद्र की समारक की बात हुई थी, और देश के प्राइमिनिश्टर ने 24-12-2016 को इसको अजल पुजन किया था, सन्मानी अद्देक्षमोदे अभी तेक काम शुरू नहीं किया, शिव समारत का, सन्मानी अद्देक्षमोदे भारत रतन, डॉक्र बाबा सब अमबेड़कर जी के समारत का जो है, वो इंदुमील का भूमी पुजन 2015 को किया गया था, 11-10-2015 को, सन्मानी अद्देक्षमोदे ये हमारे सबसे बड़े अरहद देवत है, हमारी अस्मिता है, तो ये काम जल से जल होना चाहिए, ये मेरा यहाँ पे सन्मानी अद्देक्षमोदे है, बस मैं यही कहूँगी कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद है.